इस तरह की दाढ़ी को हम Fullbeard नहीं कह सकते क्योंकि Fullbeard की लुक ही कुछ अलग होती है। दोस्तों, आप लोग देखते होंगे रिलेशन या अड़ोस पड़ोस या अपने भाई वगैरह में उनकी दाढ़ी जो है कि पूरी नहीं आती है, थोड़ी थोड़ी दाढ़ी आती है। जब वो दाढ़ी थोड़ा बड़ा होता है तो दोस्तों बहुत शर्म आती है। ये फील सिर्फ उनको होगा जिसको ये प्रॉब्लम होगी, जिसको इस तरह की दाढ़ी आती है। अगर आप भी दोस्तों ये काम करते हो तो इसे मत करना। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ आपको क्या करना है और कैसे इसे फॉलो करना है, ठीक है। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आएगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने इंस्टाग्राम ओपन कर लिया है। जिनको फुल दाढ़ी चाहिए वही लोग इंस्टाग्राम पर आते हैं और अपनी प्रॉब्लम बताते हैं। जो आलतू फालतू के लोग होते हैं, ये वीडियो देखा वो वीडियो देखा, उसके बाद इंस्टा पर आएंगे, दो क्वेश्चन पूछेंगे चले जाएंगे, वो ज़िंदगी में कभी अपनी दाढ़ी नहीं ग्रो कर सकते, ठीक। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ, ठीक है, आपको क्या करना है। यहाँ पर देखिए आदित्य पांडे, इन्होंने क्वेश्चन किया ही, फिर उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं, बोलो भाई, मैंने बोला इनको, ठीक। अब यहाँ पर देखिए इन्होंने अपनी बीएड की इमेज मेरे पास जो है कि शेयर किया और अपनी प्रॉब्लम बताई, भाई मेरी एज इतनी हो चुकी है लेकिन मेरी Fullbeard नहीं आ रही है, ठीक है। और आप सोच रहे होंगे भाई ऐसी कौन सी बात है जो हमें वो काम नहीं करना है, हमें ये एक काम नहीं करना है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, शुरुआती में आपको क्या करना है दोस्तों, जैसे ही आपकी बीएड आती है आप लोगों को उल्टा उस तरह कभी नहीं कराना चाहिए, उल्टा सेविंग मत कराना मेरे दोस्त। जो हेयर फॉलिकल्स होते हैं दोस्तों, जड़ से उखड़ने की बहुत ज़्यादा चांस होती है, ठीक है। पहले मैं भी दो बार यार, दो बार मैंने उल्टा उस तरह मरवाया था, लेकिन मैंने ये गलती नहीं की। जब मैंने अपने आप को खुद फील किया, हाँ यार ये तो जड़ से मेरे जो है कि दाढ़ी चले गए, अब मैं कभी उल्टा उस तरह नहीं लगवाऊंगा। उसी दिन से मैंने कान पकड़ लिया, बिल्कुल उस तरह लगवाने से डरता हूँ। और आज जो है कि मैं मिनोक्सिडिल जर्नी में दोस्तों मैं हमेशा जो है कि अपने बियर्ड को अब सेव कराता हूँ, बट उल्टा नहीं सीधा कराता हूँ, अच्छे से कराता हूँ, ठीक है। तो आपको ये एक गलती नहीं करना है। अगर आप अपनी beardgrowth जर्नी स्टार्ट किए हैं दोस्त, तो आपको ये ज़रूर फॉलो करना चाहिए। तो चलिए मैं क्वेश्चन को देखता हूँ और मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो इन्होंने अपनी फ़ोटो वगैरह सेंड किया और यहाँ पर इन्होंने बोला है देखिए भाई ऐसे आती है। मैंने बोला ओके don't worry, as कितनी है, इन्होंने बताई अपनी एज। बताओ यार इक्कीस साल हो गया और फिर भी अभी इस तरह की दाढ़ी आ रही है। तो दोस्तों इसे अगर आप ऐसे रहने देते हैं तो आपकी दाढ़ी हो सकती है आए, लेकिन बहुत ज़्यादा लेट हो जाएगा, ठीक है। तब तक आपकी यंग वाली चॉइस ख़त्म हो जाएगी, ठीक। आप समझ सकते हो मैंने क्या बोला है। तो यहाँ पर मैंने कुछ रिकॉर्ड करके भेजा, आप लोग सुन सकते हो, शायद सुना ही नहीं देगा तो मैंने प्ले कर दिया।
भाई मिनोक्सिडिल तुम लगाना शुरू कर दो, ठीक है। रिजल्ट तुमको अच्छी मिलेगी, पूरी दाढ़ी आएगी जहाँ जहाँ नहीं आ रही है।
चलिए अगर नहीं सुनाई दिया होगा तो उसके लिए सॉरी। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, नेम नहीं समझ में, आप सॉरी नेम नहीं समझ भाई लिख दीजिए। मतलब जो अब मैंने इन्हें बोला कि रिकॉर्ड करके इन्होंने समझ नहीं पाया, इन्होंने बोला नाम लिख दीजिए। और भाई मुझे एक बात पूछनी है, जैसे मैं चाहता हूँ पूरे गाल पे जैसी सबकी नहीं छोटी छोटी मोटी मोटी बियर्ड वैसे मुझे चाहिए, इतना लंबा वाला क्यों आता है, ठीक है। तो यार दोस्त देखो, अगर आपकी पैची बियर्ड है, अगर आप चाहते हैं उसे मोटा घना करने के लिए, तो दोस्त आपको ये ज़रूर फॉलो करना चाहिए। आपको दोस्तों शुरुआती में मिनोक्सिडिल ज़रूर यूज करना चाहिए। अगर आपकी ये सत्रह अट्ठारह है तो आप इसे स्किप कीजिए, अभी वीडियो छोड़ के चले जाओ भैया, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर आपकी एज ट्वेंटी प्लस है तो आप इसे ज़रूर यूज करना, आपकी फुल बियर्ड आएगी। मुझे पता है दोस्त मैं कितना झेला हूँ बियर्ड के लिए, तो आप इसे ज़रूर यूज कीजिए। और दोस्तों एक नियम भी होता है यार, एक लिमिट होता है मिनोक्सिडिल और डर्मा रोलर लगाने का। बहुत से लोग गलती करते हैं, मिनोक्सिडिल डर्मा रोलर दो दो टाइम लगाते हैं ताकि मेरे को पंद्रह दिन में ही रिजल्ट मिल जाए। ये चुतियापा आप मत करना, वरना आपके जो बियर्ड के रूट होते हैं दोस्तों डैमेज हो सकते हैं। ज़्यादा मात्रा में आप डर्मा रोलर और मिनोक्सिडिल यूज करेंगे तो, ठीक है, आपको ये गलती नहीं करना है। और यहाँ पर मैंने एक चीज़ और रिकॉर्ड किया है, बट मैं इसे प्ले करूँ या ना करूँ मेरे को नहीं समझ में आ रहा है, आपको सुनाई दे रहा है कि नहीं। चलिए मैं थोड़ा सा प्ले कर देता हूँ यहाँ पे,
जितनी तुम्हारी दाढ़ी जो है बड़ी बड़ी टेढ़ी टेढ़ी पतली।
चलिए मैं इसे बंद कर देता हूँ, ठीक है। तो मुस्टैच पे नहीं, सॉरी मुस्टैच पे भी लगा सकते हैं क्या इसे? हाँ यार बिल्कुल लगा सकते हो यार, मुस्टैच और दाढ़ी के बाल सब एक ही होते हैं, ठीक है, बाल बाल होता है, ठीक, आपको समझ में आ रहा है। हाँ भाई बिल्कुल। और क्या लगाना और सॉरी और क्या लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो ओके भाई, मैंने इन्हें रिकॉर्ड के माध्यम से यही बोला था कि आपको मिनोक्सिडिल और बायोटीन और डर्मा रोलर यूज करना, लेकिन ये बात किसी को नहीं पता है तीनों एक साथ यूज करना है या वन बाय वन करके यूज करना है। देखो भाई मैं इसलिए बोलता हूँ पहले तुम मिनोक्सिडिल मंगाओ। अगर आप फालतू में तीनों चीज़ मंगा लिए, पता चला आपको रिजल्ट ही नहीं मिला तो आपका पैसा भी वेस्टेज चला जाएगा। इसलिए मैं बोलता हूँ मिनोक्सिडिल सिर्फ मंगाओ, अगर आपको रिजल्ट मिलता है एक महीने में तो आप दोनों मंगा लो, ठीक, कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो यार शेयर ज़रूर करना, लाइक बाद में भी कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब पहले करना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।